नमस्कार, शाम के सात बज चुके हैं, आप देख रहे हैं aaj tak. मैं हूँ आपके साथ चित्रा त्रिपाठी। सुशासन पर सवाल, लेकिन nitish kumar लाल लाल। सवाल यह है, क्या बिहार कभी भी अपराध मुक्त नहीं हो पाएगा? क्या बिहार में अपराधों पर कभी लगाम नहीं लगेगी? युवकों को अपराधी सरेआम गोली मार देते हैं, बच्चियों को अपराधी घर से उठाकर ले जाते हैं, किसी को रास्ते में छलनी कर देते हैं तो किसी को घर में लटका दिया जाता है। और सहमा देने वाले इन अपराधों पर जब सवाल उठाया जाता है तो मुख्यमंत्री जवाबदेही से मुकर जाते हैं और सिर्फ मुकरते ही नहीं, सवाल के जवाब में सवाल करते हैं। सवाल करने वालों का चरित्र चित्रण करने लग जाते हैं, आँखें तरेरते हैं, गुस्सा दिखाते हैं। सवाल यह है कि बिहार में अपराध के विरुद्ध सरकार का शंखनाद कब होगा? इस पर आपको रिपोर्ट दिखाएँगे, लेकिन उसके पहले आपका तारुफ करवा दें। इस वक्त हमारे साथ बेहद खास मेहमान बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और साथ ही नेता विपक्ष तेजस्वी यादव जी लाइव जुड़ चुके हैं, जिनके साथ इसी विषय पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन उसके पहले यह रिपोर्ट देखिए।
आपका सवाल बिल्कुल गलत है, आपका सवाल अनुपयुक्त है। पहले क्या होता था, हम आप ही से पूछते हैं, क्या था 2005 के पहले, क्या था?
ये बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar का शंखनाद है। शंखनाद ये कि सूबे में अपराध के विरुद्ध सवाल उठाने पर वो बौखला जाएँगे। शंखनाद ये कि वो कमियों को दूर करने के बजाय सवाल पूछने वालों पर सवाल करने लगेंगे।
आपका सवाल बिल्कुल गलत है, आपका सवाल अनुपयुक्त है।
वाह मुख्यमंत्री जी वाह, गजब कर दिया, मतलब गजबे कर दिया। सूबे में अपराधी आए और नामचीन लोगों को दिन दहाड़े भून कर चले जाएँ और आपसे सवाल किया जाए तो आप गुस्सा दिखाएँ, आँखें तरेरें, उंगली दिखाएँ और आप ही ये तय कर दें कि क्या भूलना है, क्या याद रखना है।
आप लोग इसके साथ अपराध की तुलना मत करिए। अपराध पर जितनी कार्रवाई हो रही है इसको भी भूलिए मत।
अरे इतना गुस्सा किस बात का है? इस बात का कि पत्रकारों ने आपसे सूबे में अपराधियों के बोलबाले पर सवाल उठा दिया, या इस बात का कि पत्रकारों की हिम्मत कैसे हो गई आपसे सवाल करने की?
आप जान लीजिए कि ये किसी से परमिशन लेकर के करता है और आपको किसी को मालूम है? अगर मालूम है तो बताइए प्लीज।
सुशासन बाबू को इतने ही गुस्से में तब देखा गया था जब वो रैलियाँ कर रहे थे। तब का तनाव समझ में आ रहा था कि डर था कि जीतेंगे या नहीं, कुर्सी मिलेगी या नहीं, लेकिन अब जब सत्ता मिल गई है तो क्यों उबल रहे हैं? खुद ही फैसला कर दिए कि पत्रकारों का सवाल ही गलत है।
आपका सवाल बिल्कुल गलत है, आपका सवाल अनुपयुक्त है। मैं कह रहा हूं और अच्छी तरह जान लीजिए कि आप इस तरह से, इस तरह से पुलिस को डिमोरलाइज मत करिए।
गुस्से में आदमी अक्सर आपा खो देता है, नीतीश ने भी खो दिया। पहले पत्रकारों को पार्टी विशेष का समर्थक घोषित किया और उसके बाद वही पुराना राग कि 2005 के पहले क्या होता था।
और आप अच्छी तरह जान लीजिए, आप, आप अच्छी तरह जान लीजिए, जरा जा करके दूसरे राज्यों में भी चले जाइए। मैं भला, मैं भला आपसे कोई बात कर सकता हूं? आप इतने महान व्यक्ति हैं और आप, आप किसके समर्थक हैं? मैं आपको डायरेक्ट पूछ रहा हूं। आप जो, जो जिनको राज मिला पंद्रह साल तक पति पत्नी के राज में जितना अपराध होता रहा, आप उसको क्यों नहीं हाईलाइट करते?
16 बरस बीत गए, तब से अब तक nitish kumar ही सत्ताधीश हैं। उन्हीं के हाथों कानून व्यवस्था को संभालने की ज़िम्मेदारी भी है, लेकिन मजाल है कि मान जाएँ कि सूबे में अपराध की दयार है। बहरहाल गुस्सा सेहत के लिए हानिकारक है मुख्यमंत्री जी, मगर ये गुस्सा कहीं सत्ता और सियासत के लिए हानिकारक न हो जाए।
मिलता है तो बताना चाहिए ना। लेकिन नहीं नहीं, ये सवाल आपका सवाल बिल्कुल गलत है।
रोहित कुमार सिंह, पटना, aaj tak.
पत्रकारों ने सवाल उठाया तो nitish kumar को गुस्सा आया। फिलहाल इस वक्त की जल्दी से बड़ी खबर आप तक पहुंचाते हैं। पटना में एक युवक की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई है। सलाउद्दीन नाम के इस युवक को सुल्तानगंज थाना इलाके में बदमाशों ने सिर में गोली मारी है। बदमाश घात लगाए बैठे थे। rupesh murder case को लेकर नीतीश सरकार पहले ही फजीहत झेल रही है। इन सब के बीच इंडिगो मैनेजर की हत्या की गुत्थी अभी सुलझी नहीं कि फिर से तीसरे दिन एक और वारदात ने लोगों को झकझोर कर रख दिया है। 12 जनवरी को रुपेश को बदमाशों ने सरेआम मौत के घाट उतारा था। सिर्फ पटना ही नहीं, बेगूसराय में भी कल से लापता शख्स का आज शव बरामद किया गया है। इसी वजह से बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं जिनका जवाब मिलना अभी बाकी है और इसी पर बातचीत करने के लिए तेजस्वी यादव इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। तेजस्वी जी, बहुत शुक्रिया aaj tak पर अपना समय देने के लिए। लेकिन जल्दी से एक आंकड़ा मैं बता देती हूं अपने दर्शकों को। आज मुख्यमंत्री जी की ओर से कहा गया है कि अपराध पर तेईसवें मामले में है बिहार, लेकिन यहां पर तीन बड़े मामलों में एनसीआरबी के जो 2019 के आंकड़े हैं वो दर्शक जान ले। बिहार हत्या के मामले में दूसरे नंबर पर, किडनैपिंग के मामले में तीसरे नंबर पर और रेप के मामले में सोलहवें नंबर पर है। ऐसे में तेजस्वी यादव, आपसे मेरा सवाल यह है, nitish kumar को इतना गुस्सा क्यों आता है?
हाँ देखिए चित्रा जी, ये कोई पहली बार नहीं है। जब भी इनकी नाकामियों को गिनाया जाए या सही सवाल पूछे जाएं या जब भी पत्रकार उनसे सवाल पूछते हैं तो इनका साफ तौर पे यही कहना होता है, और आपने अभी रिकॉर्डिंग में भी उनके वीडियो में भी देखा होगा, अनुपयुक्त सवाल है। मतलब कोई पत्रकार अगर सवाल पूछो या तो उनको ज्ञान नहीं रहता, या हम लोग विधानसभा में सवाल पूछे तो उनको ज्ञान नहीं रहता। ऐसा लगता है कि सारा ज्ञान का भंडार या सारा ज्ञान जो है nitish kumar जी के पास रहता है। ये जो रुपेश सिंह हत्याकांड जो हुआ, जहां दिन दहाड़े राजधानी में उनको पंद्रह राउंड गोलियां चली, जिसमें कि छः गोलियां उनको लगी, ये कोई पहली घटना नहीं है।
हम्म।
हर दो तीन घंटे पर बिहार में हत्या, बलात्कार, लूट, अपहरण जैसे वारदात होते रहे हैं। लेकिन कभी भी आप देखिएगा, पहले भी खेमका मर्डर केस में कोई अब तक जो है किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई, वो केस नहीं सॉल्व हुआ। अभी कुछ दिन पहले गुप्ता मर्डर केस में उसमें भी कोई जो है मर्डर केस हुआ, उसका भी कोई समाधान नहीं निकला। मधुबनी की जो घटना है, जहां एक गूंगी बहरी जो बालिका थी उसके साथ गैंगरेप किया गया और गैंगरेप करने के बाद उसकी आंखें निकाल ली गईं। मुजफ्फरपुर में जो घटना हुई, दिन दहाड़े उसके घर में जाकर के रेप किया गया और जिंदा जला दिया गया और उसका शव जो है आज बरामद हुआ है।
हम्म।
तो ऐसी कई सैकड़ों अनगिनत घटनाएं हैं जहां बिहार पुलिस जो है किसी केस को सॉल्व नहीं कर पा रही और अपराधियों का पूरी तरीके से आप कह सकते हैं तांडव पूरे बिहार में मचा हुआ है। बिहार के लोग सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं कि घर से बाहर निकले कि ना निकले।
हम्म।
अब तो घर में ही अपराधी जो है घुस करके गोली मार रहे हैं, रेप कर रहे हैं, हत्या कर रहे हैं। तो nitish kumar जी लगातार आप देखे होंगे, चाहे मुजफ्फरपुर में चमकी बुखार का मामला हो या बाढ़ का मामला हो, तो लग जल जमाव पटना में जो हुआ उसमें भी देखा होगा कि किस प्रकार से पत्रकारों पर उन्होंने चिल्लाने का काम किया। लगातार सोलह साल से nitish kumar जी बिहार के मुख्यमंत्री हैं और होम डिपार्टमेंट जो है, गृह डिपार्टमेंट जो है, उनके पास लगातार रहा है।
हम्म।
तो ये जाहिर तौर पे उनकी जवाबदेही है कि अगर कोई खामियां हैं, अगर लॉ एंड ऑर्डर अपराध, जैसे आपने एनसीआरबी के आंकड़े गिनाए कि हत्या और रेप जैसे मामलों में दूसरे तीसरे नंबर पे अगर बिहार है, तो आप समझ सकती हैं कि सवाल किससे पूछेगा आदमी।
हम्म।
सवाल तो सिस्टम से पूछेगा। मुख्यमंत्री से पूछने पे वो बोलते हैं कि आप तो बड़े ज्ञानी हैं, वो बोलते हैं ये अनुपयुक्त सवाल है, वो कहेंगे कि भाई आप किसी एक पार्टी से जुड़े हुए हैं। तो इस तरह के जो सवाल जो लगातार जो हैं nitish kumar जी से पूछा जा रहा है, लेकिन कोई समाधान नहीं मिला। असल में बात क्या है कि इनके
लेकिन वो तो 2005 के पहले के जंगल राज की याद दिला रहे हैं। उनका ये कहना है और उनकी पार्टी का ये मानना है कि दरअसल 2005 के पहले जो जंगल राज था उसी का खामियाजा भुगत रहा है बिहार आज।
अब मोहनजोदाड़ो या हड़प्पा सिविलाइजेशन में क्या हुआ, अब उसकी बात करेंगे क्या लोग? आप 16 साल से हैं, 16 साल से आपके पास गृह मंत्रालय है, आप बताएं जवाबदेही आपकी बनती है कि लगातार अपराध क्यों बढ़ रहे हैं। आपसे सवाल पूछा जाता है तो आप जो है गुस्सा करते हैं, लोगों के ही ज्ञान पे सवाल उठाने लगते हैं, अनुपयुक्त बताने लगते हैं और समाधान भी पूछ रहे हैं पत्रकारों से कि आप बताइए, आप जानते हैं कि अपराधी कौन है, तो पुलिस महकमा क्या कर रहा है, डीजीपी फ़ोन नहीं उठाते हैं, एसपी फ़ोन नहीं उठाते हैं, तो आखिर कोई ना कोई समाधान तो इसका निकलना चाहिए।
हम्म।
और लगातार जो अपराध बढ़ रहा है, ये तो मैं कहना चाहता हूँ ये डबल इंजन की सरकार है। चुनाव के समय भी, भी आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने क्या-क्या जंगल राज जंगल राज की जिक्र की। हम तो पूछना चाहते हैं अब जो महाजंगल राज है, दूसरे तीसरे स्थान पे एनसीआरबी का आंकड़ा बता रहा है हत्या और बलात्कार के मामले में, तो इस महाजंगल राज का महाराजा कौन है? और उन्होंने एक साफ तौर पे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा था कि बेटा बैठा हुआ है दिल्ली में, आज जब बेटे की ज़रूरत है तो आज कहाँ है ये लोग? तो हम तो सवाल पूछ रहे हैं इसलिए क्योंकि हास्यास्पद ये है चित्रा जी,
लेकिन बीजेपी के नेता भी तो सवाल खड़े कर रहे हैं। नितिन नवीन जो कि बांकीपुर से विधायक है पटना के, उनका ये कहना है कि दरअसल योगी मॉडल लागू कर दिया जाए, जो एनकाउंटर मॉडल लागू है उत्तर प्रदेश में उसको बिहार में लेकर आया जाए।
वो यही तो हास्यास्पद है। आप नितिन मत, आप देखिए
राजीव प्रताप रूढ़ी, विवेक ठाकुर, इस तरह के तमाम बीजेपी के नेता हैं जो कानून व्यवस्था पर nitish kumar को घेर रहे हैं।
देखिए लगातार ये लोग सवाल उठा रहे हैं। सवाल उठाने वाले कौन हैं? बीजेपी लगातार 16 साल से इनके साथ है। बीजेपी के दो दो उप मुख्यमंत्री हैं, वो क्या कर रहे हैं? इतने मंत्री हैं, वो क्या कर रहे हैं? और नॉमिनेटेड और सेलेक्ट मुख्यमंत्री किसने किया था? मुख्यमंत्री को सेलेक्ट और नॉमिनेट कौन किया था? यही बीजेपी के लोगों ने किया था। तो इनका जो गठबंधन है ये तो पूरी तरीके से बिहार में अभिशाप के रूप में है। लगातार ये सवाल पूछ रहे हैं जो लोग खुद भागीदार हैं, इनसे हम तो हम तो चाहते हैं कि इनसे सवाल पूछें। बीजेपी क्या कर रही है? हालांकि ये सब लोग मानते हैं कि जदयू जो है सी ग्रेड की पार्टी रही, जिसको बीजेपी के बदौलत 30-40 सीटें आ गई, वरना वो भी नहीं आती। लेकिन सवाल ये है बीजेपी के लोगों का भी तो बनता है कि आप सरकार के लगातार nitish kumar जी के साथ हैं, और बिहार में कभी ऐसा नहीं हुआ कि दो दो उप मुख्यमंत्री देखें और एक ही पार्टी का हो, वो तो बीजेपी के हैं।
हम्म
आज भी अगर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस मुख्यमंत्री का देखें तो चारों ओर से तो बीजेपी के लोग ही थे। दो उप मुख्यमंत्री थे, एक स्वास्थ्य मंत्री थे, वहाँ के उनके विधायक थे, तो जवाबदेही तो उनकी बनती है।
हम्म
तो वो क्यों नहीं मुख्यमंत्री को बताते कि सवाल किससे पूछ रहे हैं?
आप भी तो रहे हैं nitish kumar के साथ उप मुख्यमंत्री।
मतलब विपक्ष सवाल का जवाब देगा।
आपने कहा कि 16 साल से बीजेपी भी है, आप भी तो रहे हैं।
हम लोग जब थे तो ए, हम तो 18 महीने रहे, उसका भी एनसीआरबी का आंकड़ा निकाल लीजिए, कंपेयर हो जाए ज़्यादा बेहतर हो। अगर बेहतर अगर आंकड़ों के हिसाब से अगर बहस करना, पहले कौन था अब कौन था, ठीकरा नहीं फोड़ना चाहिए। अभी सत्ता में कौन है, किसकी जिम्मेदारी है, ये तो हास्यास्पद है ना कि आपके दो उप मुख्यमंत्री और आप ही सवाल पूछ रहे हो, आप ही बता रहे हो कि क्राइम बढ़ गया।
हम्म।
आपने कुछ दिन पहले देखा होगा मुख्यमंत्री जी का कल या परसों प्रेस विज्ञप्ति आता है, उसमें लिखा हुआ रहता है सब्जेक्ट में कि रुपेश सिंह हत्याकांड के अपराधियों को जल्द से जल्द पकड़ा जाए। आप मतलब आप किससे गुहार कर रहे हैं? होम डिपार्टमेंट आपके पास पूरा सिस्टम, आप चीफ मिनिस्टर आप
तो Nitish kumar क्या करें? उनका ये कहना है, तेजस्वी यादव जी, उनका ये कहना है कि पुलिस के काम में हतोत्साहित करने का कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए। पत्रकारों को उन्होंने ये जवाब देते हुए कहा। उनकी ओर से यह भी कहा गया है कि अपराध, अपराधी क्या पूछकर अपराध करता है, इस तरह की भी बातें उनकी ओर से कही गई हैं। क्या करें Nitish kumar?
देखिए, जब संरक्षण अपराधियों को दिया जाएगा, मुजफ्फरपुर बालिका गृह में क्या था, इन लोगों ने पूरी तरीके से संरक्षण दिया था। लगातार ऐसे मामले जो निकल कर के आ रहे हैं, अभी जो ए के फोर्टी सेवन वगैरह पकड़े गए थे जब मुंगेर में, तो किसने संरक्षण दिया था? वो कौन लोग थे जिनके यहाँ ए के फोर्टी सेवन वगैरह रखा गया था? ये तो सब लोग सत्ता से जुड़े हुए लोग रहे हैं। आखिर क्यों बार बार लगातार मामलों को दबाने का प्रयास किया जाता है? गोपालगंज में क्या हुआ था आपको भी पता, ट्रिपल मर्डर केस में कौन थे? उन्हीं के विधायक थे, उनको आज तक जो है पकड़ा नहीं है बिहार पुलिस ने, बचाने का काम करती है। तो आप जब अपराधियों को संरक्षण देने लगिएगा तो अपराधियों में भय कहाँ रहेगा? और ये पुलिस को कहते हैं कि पत्रकार अगर सवाल पूछे तो डिमोरलाइज हो रहे हैं पुलिस, उनके आत्मविश्वास पे सवाल उठा रहे हैं लोग। तो हम तो ये कहना चाहते हैं, जब आप जैसे लोग अब सत्ता में रह के अपराधियों को संरक्षण दोगे तो पुलिस का क्या हाल हो जाता है? आजकल तो पुलिस का एनकाउंटर हो रहा है, पहले अपराधियों का एनकाउंटर होता था, आजकल तो थानेदारों का एनकाउंटर हो जा रहा है। तो ये सवाल देखिए लगातार हम लोग पूछते रहे हैं और अब तो हद हो गई।
हम्म।
जो डेढ़ महीने का बजट सत्र जो आता है, इतने उज्ज्वलंत मुद्दे हैं बिहार के पास, कोरोना काल है, अब ये चाहते हैं कि डेढ़ महीने का जो परंपरागत ट्रेडिशनल वे में जो सत्र चलता था उसको कम कर दिया जाए, उसको जो है दो तीन दिन में ही निपटा दिया जाए। तो अगर जनप्रतिनिधि या हमें जो प्लेटफॉर्म मिलता है, जो डेमोक्रेसी में कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो राइट है कि सदन इतना लंबा चलना चाहिए, तो आप जो है सदन को आप खत्म करना चाहते हैं।
हम्म। वो ऐसा क्यों करना चाहेंगे? पहला सवाल। और दूसरा सवाल रुपेश हत्याकांड से जुड़ा हुआ, चूंकि आप सरकार की पुलिस पर सवाल उठा रहे हैं, Nitish kumar को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं।
अब ये तो
अगला सवाल मेरा यह है, क्या पूरे मामले को सीबीआई को सौंप देना चाहिए?
देखिए, पहला सवाल वो उन, क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास कोई जवाब नहीं है। सदन में पिछले बार भी आपने देखा था, सदन में भी किस प्रकार से हमारे सवाल जो उठाए गए थे उस पर बौखलाहट, उन झंझलाहट, सब झुझलाहट, सारी चीज़ें निकल करके आई थी। उनके पास कोई भी, यहाँ इतनी बड़ी समस्या बिहार में है, लगातार हम लोग पिछड़े राज्य हैं और पीछे होते जा रहे हैं, कोई विकास का काम नहीं है, इनके पास पैसा नहीं है, रेवेन्यू कुछ नहीं आ रहा, लॉ एंड ऑर्डर बद से बदतर है, उसलिए इनके पास कोई सवाल का जवाब नहीं है देना। और हम पहले दिन से ही चुनाव में भी ये कहते थे मुख्यमंत्री थके हुए हैं, इनसे अब बिहार संभल नहीं रहा, जो कि अब सामने आ रहा है। जहाँ तक सीबीआई जांच की मांग है, आप समझ सकते हैं कि रुपेश सिंह के जो बेटे हैं वो मात्र चार साल के हैं, उनसे जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा नहीं, बिहार पुलिस पे हमको भरोसा नहीं है, सीबीआई जांच होनी चाहिए। तो आप समझ सकते हैं जहां चार साल का बेटा उनका कह रहा कि सीबीआई जांच होनी चाहिए, तो क्या माहौल होगा पूरे बिहार में कि कोई विश्वास बिहार पुलिस पे नहीं कर पा रहा है। तो ये आप अंदाज़ा लगा सकती हैं।
आप भी चाहते हैं सीबीआई पूरे मामले की जांच करे?
हम लोग तो चाहते हैं निष्पक्ष जांच हो, अपराधी, देखिए जांच होनी चाहिए इसकी, सीबीआई जांच हो, और उससे बड़ी कोई जांच भी नहीं है। हम तो चाहते हैं कि भाई अच्छे तरीके से, ईमानदारी से निष्पक्ष जांच हो ताकि अपराधी जल्द से जल्द पकड़े जाएं। लेकिन जो इकबाल जो होता है मुख्यमंत्री का, वो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है।
अब मैं आगे बढ़ते हुए, अगर उनका इकबाल तेजस्वी यादव जी खत्म हो चला है, अगर मुख्यमंत्री जी बिल्कुल थके हुए हैं, किसी काम के नहीं हैं, तो सवाल मेरा यह है फिर आरजेडी की ओर से क्यों बार बार यह कहा जाता है कि मुख्यमंत्री की कुर्सी तेजस्वी यादव को दे दीजिए, 2024 में प्रधानमंत्री के लिए आरजेडी समर्थन करेगी?
अब इनकी कोई नहीं सुनता।
आपके ही नेताओं की ओर से इस तरह के बयान क्यों आते हैं फिर?
देखिए, कोई कौन क्या बोलता है, लेकिन पार्टी का ऑफिशियल बयान ये नहीं रहा है। आप हमारा भी बयान अगर आप सुनेंगे तो हमने हर एक प्लेटफॉर्म पे या लास्ट टाइम जब भी इस मामले में हमने उत्तर दिया था तो हमने साफ तौर पे बोला था जिसके खिलाफ मैंडेट है, जो तीसरी नंबर की पार्टी है, जिसका नीति नहीं, जिसकी सिद्धांत नहीं, कोई विचारधारा नहीं, उससे ये सवाल ही पूछना गलत है कि हम लेंगे कि नहीं लेंगे।
हम्म।
यानी कोई मतलब ही नहीं है कि उनके समर्थन का आ, हम करें, वो उनका समर्थन लें या ना लें। ये तो बात ही, ये प्रश्न ही गलत है। हम पूरी तरीके से अपना जो महागठबंधन था, चुनाव के बीच गए थे, उस दौरान भी हमने कहा था, उस समय भी लोग कयास लगा रहे थे कि भाई अगर बाद में पोस्ट पोल अलायंस का ज़्यादा जिक्र कर रहा था, पोस्ट पोल अलायंस में क्या होगा, तो उस समय भी हमने साफ तौर पे इनकार किया था।
हम्म।
तो कोई सवाल पैदा नहीं होता। हम लोग बस इतना चाहते हैं कि ये जो माहौल पूरे बिहार में जो बनता जा रहा है, बच्चियों पर अपराध बढ़ता जा रहा है, दिन दहाड़े लूट, हत्या, अपहरण, डॉक्टरों की अपहरण हो रहा है, उनसे फिरौती मांगी जा रही है, व्यवसायिकों को खुलेआम धमकी दी जा रही है, मार दिया जा रहा है, तो इस तरह के सिचुएशन में मुख्यमंत्री जिसके पास एक अहम मंत्रालय गृह विभाग है, अगर नहीं संभल रहा तो आप किसी और को दे दीजिए।
हम्म।
आपने पनिश किसको किया? अगर इसी तरीके से अपराध बढ़ते जाएँगे, कोई केस सॉल्व नहीं होगा, तो आप क्या कर कार्रवाई कर रहे हैं? कोई कठोर कार्रवाई तो नजर आना चाहिए।
आपको लगता है कि nitish kumar से बिहार नहीं संभल रहा है और इसके पीछे आप बार बार वही बातें कह रहे हैं कि वो बिल्कुल थक गए हैं।
कोई नहीं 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 चित्रा जी, ये मेरे को नहीं, ये पूरे बिहार के लोग और बीजेपी के लोग का भी यही कहना है ना। आज बीजेपी के लोग अगर लॉ एंड ऑर्डर पे अगर सवाल उठा रहे हैं तो उनका कहने का मतलब यही है कि nitish kumar से बिहार नहीं संभल रहा।
हम्म।
जब उन्हीं के अलायंस पार्टनर जो बड़े भाई के रूप में हैं, जो बड़े भाई ने छोटे भाई को बना करके बैठाया है, तो ये सवाल तो उनके लिए भी है, लेकिन ये सवाल तो वही पूछ रहे हैं ना पूरा।
हम्म। तो मतलब आप क्या चाहते हैं, बड़ा भाई बड़े भाई के रूप में आ जाए, बड़े भाई को बड़े भाई वाली कुर्सी मिल जाए?
नहीं नहीं, हम कुछ नहीं चाहते, ये लोग तो चोर दरवाजे से आए हैं, लेकिन अब आ गए हैं तो कम से कम कुछ बिहार का भला करें। डबल इंजन की सरकार है, कौन सा ऐसा काम हो रहा है? और हमने तो पहले ही कहा ये गठबंधन जो है 16 साल से जो nitish kumar जी और बीजेपी का चल रहा है, ये बिहार के रूप, बिहार के लिए अभिशाप के रूप में है। कोई काम नहीं हो रहा, बिहार को स्पेशल राज का दर्जा नहीं मिल रहा, पटना सेंट्रल यूनिवर्सिटी को सेंट्रल का दर्जा नहीं मिल रहा। आप विशेष पैकेज की बात कर लीजिए तो कहाँ कौन सा ऐसा काम हो रहा है? आप आयुष्मान योजना के तहत फंड की बात कर लीजिए तो कोई काम तो हो ही नहीं रहा, सारा रुका हुआ है।
हम्म। अगर कोई काम नहीं हो रहा है, फिर मेरा अगला सवाल, कांग्रेस के साथ मिलकर आपने चुनाव लड़ा, उन्हीं के विधानमंडल दल के नेता हैं अजीत शर्मा, उनको विकास पुरुष नजर आ रहा है nitish kumar में।
नहीं नहीं, अब, अब क्या नाम बताया आपने? अनिल
अजीत शर्मा बिहार विधानमंडल में कांग्रेस पार्टी के नेता हैं,
जी।
वो विकास पुरुष बोल रहे हैं मुख्यमंत्री को।
नहीं नहीं, हम, हम उनका बयान हमने, हमने, हमने उनका बयान देखा नहीं है अभी तक। और जहाँ तक बात है, लास्ट टाइम हमारे साथ, हम लोगों के साथ ही बैठक में रहे, उन्होंने तो हर एक प्लेटफॉर्म पे nitish kumar जी और उनके सरकार को क्रिटिसाइज़ किया है।
हम्म।
और कुछ दिन पहले ही हमसे मिलकर के गए हैं, उन्होंने भी बोला है, और आज भी सभी लोगों ने राजभवन मार्च की है, कांग्रेस के नेताओं ने राजभवन मार्च की है।
ठीक है, कुछ और महत्वपूर्ण सवाल हैं जिसका जवाब मैं चाहूँगी कि जल्दी जल्दी आप दे दें।
और साथ में
किसानों के साथ सरकार की बातचीत आज भी बेनतीजा रही, एक और तारीख निकलकर सामने आ गई है। एमएसपी को लेकर, तीनों कानूनों को रद्द करने को लेकर किसान अड़े हुए हैं, सरकार बीच का कोई रास्ता निकाल नहीं पा रही है। इसके पीछे की बड़ी वजह क्या देखते हैं आप?
देखिए, देखिए अब रास्ता साफ है कि जो किसानों की जो मांग है वो जायज़ है।
हम्म।
एमएसपी की जहाँ तक बात है, मूल्य सम, सपोर्टिंग प्राइस की जहाँ तक बात है वो किसानों को मिलना चाहिए। आज जो किसानों की दयनीय स्थिति, जो अगर मैं खासतौर पे बिहार की बात करूं तो एपीएमसी कानून 2006 में जो nitish kumar जी ने बाजार समिति हो या आपकी मंडी हो, वो व्यवस्था ख़त्म कर दी, जिसके वजह से बिहार के किसान गरीब होते चले गए, मजदूर बन गए और अब जो है इतने कमज़ोर हो गए हैं कि आवाज़ तक नहीं उठा पा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जो स्थिति है दयनीय है। जो एमएसपी बिहार में दो फसलों पे धान वान को लेकर के जो है एमएसपी फिक्स है, साढ़े अट्ठारह सौ रुपये जो है वो मिलना चाहिए, लेकिन इनकी मजबूरी है कि वो 700 में 800 में बेच रहे हैं बिहार के किसान।
ठीक है।
और जो पैक्स हैं, ये लोग जो इनको जो करना चाहिए था वो पूरी तरीके से प्रोक्योरमेंट कर नहीं पा रहे हैं। तो ये निजीकरण जो किया जा रहा है, ज़मीन आज खतरे में है किसानों का।
मतलब आप कह रहे हैं कि सरकार को किसानों की बात पूरी तरह से मान लेनी चाहिए, आप ये कह रहे हैं।
और इसमें सरकार अगर जब कहती है, नहीं मैं
जल्दी से एक और सवाल है, टाइम हमारे पास कम है।
उसमें कोई देखिए सरकार तो हम्म, जी सरकार ये कहती है कि 2022 में उनका, हाँ,
मेरा अगला सवाल, जी जी जी, अब जल्दी से बंगाल को लेकर एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी।
आय दुगना करना है किसान का, तो आय दुगना कैसे होगा?
जैसे बिहार में कांग्रेस के साथ आपने गठबंधन किया, टीएमसी भी क्या कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन कर ले, क्योंकि वहां से भी इस तरह की आवाजें निकलकर सामने आ रही हैं, बीजेपी मजबूत होती जा रही है, तो क्या देख रहे हैं आप वहां पर विकल्प?
हाँ जी। देखिए, बीजेपी का हवा बनाने का ज़्यादा रहता है, वो शोर ज़्यादा करते हैं, ग्राउंड हकीकत रियलिटी उनकी कुछ नहीं है।
हम्म।
बिहार में भी आपने देखा होगा सी ग्रेड की पार्टी को लेकर के घूमना पड़ रहा है, किनको मुख्यमंत्री बनाना पड़ रहा है, बैसाखी पे वो खुद है। तो अगर इतनी ही बड़ी पार्टी है, इतना उनका था, तो अकेले चुनाव लड़के देखती।
ठीक है।
जहाँ तक बंगाल की जहाँ तक बात है, हम लोगों का पार्टी का साफ तौर पे अभी इस पे निर्णय लेना है कि हम लोग चुनाव लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, लेकिन हम लोगों का उसी को समर्थन जाएगा जो बीजेपी को चुनाव हराएगा।
हम्म। हम्म।
और हम लोगों के लिए काफ़ी आसान होगी अगर निर्णय लेने में कि अगर टीएमसी हो या लेफ्ट पार्टी हो या कांग्रेस हो, अगर मिलकर के अगर चुनाव लड़े, जो मजबूत है विनेबिलिटी फैक्टर को देखते हुए अगर समझौता करे तो ज़्यादा बेहतर होगा।
ठीक, जी ठीक है। चलिए, बहुत शुक्रिया तेजस्वी यादव जी aaj tak से इस एक्सक्लूसिव बातचीत करने के लिए। नेता विपक्ष तेजस्वी यादव को आप सुन रहे थे कानून व्यवस्था के मुद्दे पर nitish kumar पर जमकर निशाना साधते हुए और भविष्य को लेकर तमाम बातें भी उनकी ओर से कही गई।
बहुत बहुत।
इसी के साथ एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे, फौरन लौट रहे हैं, आप देखते रहिए aaj tak.
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।